मैं सुगतो आज मेरा जो नया कोर्स है उसके लिए मेरा जो नया कोर्स का नाम है बोसे है डेरिंग लेजिंडारी और जो कोर्स है वो पिछला कोर्स था जो नेरिंग चैंपिंए उसमें जो मैंने रखा है वो basically trendy market को follow करता है मतलब जिस दिन market sideways रहता है जिस दिन market choppy रहता है उस दिन वो system काम नहीं करता है मतलब out of 20 days मैं कह सकता हूँ day trading champion में हम 12-14 days काम मिल सकता है बागी 8-6 days मुझे काम मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है हम कह सकते हैं कि averagely through of the month हम लोग 12-14 days हमें काम मिलता है day trading champion की course है जो आप मेरे intradaystrategies.com के website में जाके मेरे course details में मिल सकता है और जिसका कुछ पार्ट मैंने youtube में भी रखा है आप एक सेक्पर मेरे class में जाकर मेरे channel में जाके intradaystrategies के और यह जो course में बनाया है वो है day trading legendary और यह market और भी advance मतलब यह strategy मुझे और भी advance जगा पर ले गया है क्योंकि आप अभी हम कह सकते हैं कि out of 20 days यह दो course मिला के मतलब day trading champion and day trading legendary यह दोनों course मिला के मुझे हम कह सकते हैं कि हमें out of 20 days 18 days automatically कहा मिल जाएगा मतलब trade मिल जाएगा और हम लोग इतना दावा के साथ कह सकते हैं कि कि आपको महीने में 35 से 50 ट्रेड मिल सकते हैं हम लोग महीने के इंसाफ से चलते हैं बीस दिन में 35-50 ट्रेड्स हों मिल से कर्मीनिरम 35 ट्रेड्स आपको मिल जाएगे इस से तो इस कोर्स में क्या है इस कोर्स में क्या है वह ही एक्स्प्रेंट करने के लिए प्रमो वीडियो नमने बनाया है पहली चीज मैं बता दूं कि इस कोर्स में हम देखेंगे कि हम लोग इती मार्केट में जाएंगे आपको दिख रहा है यह इती मार्केट का साइट है तो इती मार्केट में जाने के लिए मुझे क्या करना होगा मैं पहले बता देता हूं गुवल में जाके आप इती मार्केट टाइप करोगे तो इती मार्केट का औप्षन आजाएगा आपके सामने और उसमें जाके करके आप इती मार्केट के देटा आपके सामने आजाता है तो मैं पहले भी मेरे वीडियो में कहा है कि मेरा बेंचमार्क इंडेक्स निटी 200 है तो मैं वही उसी इंडेस को बेंचमार्क मानके चलेंगा तो उसको लाने के लिए सब इंडेस का डिटेल्स आपके सामने आजाएगा और सामने आते ही आप यहां से निटी 200 को भून लीजिए और उसको क्लिक करके खोल लीजिए जैसे खूल जाता है साइड में एक स्पैंड करके एक option में जिसको आप फ्लिक करने से आपकी एक पेज में 200 शेर्स का डिटेल्स ओके पेंडेस तो जैसे आ जाता है तो आपको एक साथ-डूसों शेर्स एक ही पेज में दूत आ चोर्स में सबती सbor्व से बढ़ी चीज इस proven the और हम लोग सोचते हैं के यह स्क्रीन से आपकर काम नहीं बनता आपको आपको different types of programming use करना पड़ता है मगए इस course में आपको different types of screener जैसे आप volume buzzers कहिए active screener, RSI above 70 या below 30, stochastics above 80 और below 80, ADS जो भी कहें, आपको अलग-अलग से देखना होगा या तो एक साथ एक programming के रखना होगा मगए वो भी perfect नहीं होगा आपको फिर भी अपने naked eye से देखना पड़ेगा तो यह जो जगा है मैंने ET market में ET 200 का pages कोला है यहाँ पे मैं आपको ध्यान से बता दू कि यहाँ पे जो line chart चल रहा है यह line chart ही मुझे अच्छी खासी screen कर देगा कैसे करेगा कौन सी pattern line chart का मुझे help कर सकता है कि कौन सी stock को select करूँ कौन सी stock के charts में जाके मैं देखूँ कि यह chart सही है या जलत है वो मुझे यह line chart मुझे बता देगा कैसे बादा रहा है चाहे वो कुछ भी हो और दूसरी चीज़ है यह जो course है इस specially market शुरू होने से एक गंटे में जादा focus किया गया है क्योंकि पहले जो course है trading champion उसमें mid session and last session का जिकर किया गया है इसलिए मैं फिर से कोई mid session और last session के लिए course नहीं बनाए है क्योंकि वो ही perfect है सुबे की market बहुत important रहता है मतलब 9-15 से सारे 10 बज़े तक एक opening session मतलब उपिनिंग फ्रेश एक morning session जाता है उस morning session में आगर मुझे trade मिल जाता है तो मुझे सारे दिन बैटने के ये दर्खा नहीं पड़ता है उसको भ्यान रखते हुए मैंने इस post को बनाया है और भी बहुत सारे strategies आया है मेरे सामने जो मैं आगे जाके इस post में आपको share करूँगा यहाँ पर क्या देखूँगा अगर मैं देख रहा हूँ two days छे आपको यहाँ से आज जो market चला है JSW energy support आज जो चला है वो मैं यहाँ से देख पाऊँँ उसके साथ साथ मैं 30 दिन का भी trend यहाँ से देटा मुझे एक साथ दिखाई देगा है मैं हमेशा मानते हैं हूँ और मेरा experience मेरा जो research है उसको मैंने देखा है कि two days trend मतलब आज मैं data ring करने जा रहा हूँ तो उससे पहले मैं एक बात देख लूग कि last 30 days में एक stock कहा पे है कौन सी trend में है sideways में है या downtrend है या uptrend है या neutral है क्या है वो आपको last 30 days के chart से पता चल जाएगा और दूसरी चीज़ से आज क्या चल रहा है suppose मानने जी last 30 days में आपको यहाँ पे दिख रहा है कि stock अभी high पे चल रहा है और आज भी और आज भी यह stock उपर जाने की कोशिश कर रहा है तो आपके लिए एक line chart से clear view हो जाएगा कि मैं यहां से तो एक view सही है कि Indian bank अभी भी uptrend में है उपर जाने की कोशिश कर रहा है मतलब भी buy zone में चल रहा है और आज भी stock 1% या 2% उपर चल रहा है तो क्या इसमें और भी जाने का संभाब ना है या नहीं है कैसे देखूं उसके लिए एक class बनाया गया है इसमें कौन सी pattern follow करना होगा हर चीज मैंने यहां पर explain किया गया है यहां पर और सबसे बड़ी बात है इस course में कोई indicator use किया गया नहीं है सिर्फ और सिर्फ लाइन चार्ट में कौन सी pattern काम करता है और last 30 days train में कौन से कौन सी जगा होने से आपको तुरंट पता चल सकता है कि एस top को मुझे एक बात चार्ट में देख लेना चाहिए candlestick चार्ट में या बार चार्ट में कोई भी चार्ट में अगर आ जाता है तो तुरंट मैं उसमें काम कर सकता हूँ और पहले एक घंटे में मुझे एक ट्रेड मिल जा सकता है अब दूरो दिंग के लिए मुझे भीनने की ज़रूरत नहीं पड़ता है इसलिए ये रिकोर्स बनाया गया है मिद सेशन और लास सेशन के लिए डे ट्रेडिंग चैंपियन का जो कोर्स है मेरा वो एनफ है और ऐसे ही मैं कह रहा हूं कि लास्ट अब देखिए लास्ट 365 वान येर में कहां पर चल रहा है मतलब यह यहां पर बॉटम किया है आपको दिखाई देगा है तो आपको पता चल जाएंगा कि पूदह यहां से आप दुदकत होता है तो यह सबसे बड़ी स्क्रीनर आपके लिए हो जाता है कि आपको कोई अलग से कोई स्क्रीनद देखने की ज़रूरत नहीं पड़ता तो मैं देख रहा हूं कि लास्ट वान इयर में यह स्टॉप यहां पे तो यह ज़ह पर जगा में सपोर्ट कुरा उपर चल रहा है यह ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर में लिए नहीं है इंगे फैक्टर कौन सा है 2-day train and 30-day train अगर 30 देज में देख रहा हूं का आप आराम से दिखाई देडा और आज का ट्रेन पुरा सब्वत माली जी पहले 15 मुईट में ऐसा कोछ उठा था पहले 15 मुईट में यही तक उठा था तो मैं कौन सी एंगल स्टॉप का कौन सी एंगल में होने से मैं उस टॉप को पहले 15 में देख सकता हूं वह मैं इस क्लास में बताओंगा इस में 30 गेस में कौन सी कौन सी पैटर्न होने से आप एक दूसरे को देख के पता चल सकता है यह stock जाने वाला है और उसको जस्ट और confirmation आपने chemistry charts को देख लेते हो और वही से टेख लेते हो तो confirm और भी हो जाता है तो ऐसे करके मैं अपना stop को select करूंगा देखने के लिए और फिर मैं चला जाओंगा अपने charts पे chart के होगा chart का जो time frame होगा मैं जिस time frame को use करूंगा इस stop के लिए वो है 30 minutes time frame जो होगा 30 minutes का chart time frame होगा मैं इस time frame में candlestick के help से मुझे आराम से stock मिल जाएगा और सबसे बड़ी बात है इस सब stock strategy use करने से पहले मुझे market direction जानना बहुत ज़री है जिसका थोड़ा parts मैंने प्री वीडियो में ही रखता है आप देख सकते हो मेरे चैनल में जाके इंट्रेड़ स्टैटिश के चैनल में जाके बाकी सब class क्योंकि यह sideways market को भी explain किया है तो उसका थोड़ा marketing मतलब market direction का parts मेरे तेट class में रखेगा रहेगा और आपको वही से देखना पड़ेगा क्योंकि कि अभी sideways market को भी मैं focus में रखूंगा और मेरा जो stop selection होगा 30 minutes time frame के ऊपर होगा choice करके और दूसरी चीज है मैं जैसे ही choice कैसे करूंगा choice मैं candlestick chart से करूंगा और 30 minutes time frame नहीं करूंगा और stop loss के लिए तो मैंने 3 videos आपको लगाया है दिया आई गया है 3 videos आप उसको follow कर सकते target measurement मेरे state editing champion के classes नहीं होगा आप उसको भी अगा खरिते हो तो उसमे target measurement आपको मिल जाएगा अलग से को target measurement के लिए कुछ लाया गया नहीं है सिर्फ और नया strategy लाया गया है जो sideways market and trendy market दोनों को cover करेगा और पहले के घंटे में focus करेगा ट्रेड ले में मुझे target है कि मैं साय दिन बैख कि research करते बोर्ड ना हो जाओ यही मेरा target है मैं सुबह में आगा कि stop महीं जाता है मुझे तो इसके लिए यह focus किया गया है और दूसरी चीज़ है मैं आपको बता दूटी कि मैं 30 minutes में फ्रेम में काम करूंगा तो मैं थोड़ा से psychology आपको share करता हूं तो आपको पता चलेगा कि मैं क्या करने वाला हूं तो मैं अपने time frame को 30 minutes कर लिया और यह जेखिए अगर मैं इसको बढ़ा करता हूं तो मुझे पता ही नहीं है कि इससे पहले मैं सबस्मानलो यहां पर trade कर रहा हूं अगर मैं इतना बढ़ा करके रहा हूं तो मुझे पिछला data से पता ही नहीं चल रहा है कि इस्टॉक कहा पर चल रहा है तो पहली तो मेरा जो चीज़े मैं यहां से ही पता चल सकता है कि last 30 days में कहां पर चल रहा है और आज का दीन का train में कैसे हैं मैं इस दोनों को देखके ही आया हूं यहां से थोड़ा तो view आई गया है तो मैं और एक चीज़ बता देता हूं यहां पर जो मैं यूज करूंगा ओवियसली केंडल स्टिक पैटर्स को यूज करूंगा मगर सिर्फ एक से दो ही पैटर्न यूज होगा और कंफांग यूज होगा और उसके लिए कौनसी कौनसी स्टाइल में स्टॉक होना चाहिए देखना चाहिए वो सब नेज में है जो आपको स्टाइब कर दिया जाएगा आपको वो ही इमेजेस आपको पत्ते-पत्ते आइसाइट बना देगा और वो ही आप हर दिन मार्केट में मिलेगा आपको खुद से कोई कश्ट करके ढूलने की जरूरत नहीं है कि मैं आपको रेडी-मेट इमेजेस घ्रेस गूंगा जिससे आपका प्रक्तिस हो जाएगा अब बस आपको सिर्फ करना क्या है सुगर की मार्केट में उतना है मार्केट डारेक्शन को देखना है और उसके साथ-साथ यह चीज आप तुदे स्ट्रेंग वर्सस थक्तुदे स्ट्रेंग का दोनों का चार्ट आप लाइन चार्ट को देख लोगे जैसे ही वो प्रमेशन मिल जाएगा आपको तुरंत अपने चार्ट में आगो जाके मैं आपना स्टॉक फूल देगा एक चीज मैं आपको धियान में दिला दू अगर एक स्टॉक 52 वीक्स लो में चल रहा है तो अगर वहां से रिवर्स आता है तो आप कभी भी उसको दाइ अगर यहां से अगर एक रिवर्स आ जाता तो थोड़ा मुश्किल था आप यहां पर मैं आपको थोड़ा इमेजस दिखाता हूं तो आपको पता चल जाएगा यहां पर देखिए यहां पर एक तो अगर इहां से कोशिश कर रहा है जैसे यह रहा है फिर यहां से अगर रिवर्स करता है फिर से अगर reverse करता है अगर पहले एक धेंटे में मुझे को confirmation देते हैं यहां से ज़रूर sell कर सकता हूं मगर पिछले support को किकाल इसने ड्रेक नहीं किया तो में यहार से reverse buy कर सकता हूं जैसे यह पर उच रहा है पिर यह पर अगर ब्रेक कर रहा है तो यहा पर मैं फिर से sell कर सकता हूं फिर एक नया support बनाया इस support को तोढ़ा नहीं तो अगर यह खिली पिछले सबुट को भ्रेक ना करके फिर मैं बाई करूगा ऐसे करके यह चलना है इसका उल्टा समझ लेज़े अगर कोई स्टॉप कीटी को इस हाई पे चल रहा है तो अगर वही से रिवर्स आ रहा है तो मैं पहले रिवर्सल में सेल नहीं करूगा मुझे एक बाद चेक करना होगा कि फिर से वह हाई ना बना दे अगर फिर से कोई हाई बना नहीं पाता है फिर फिर रिवर्सल आता है तब मैं सेल करूगा फिर यहां से अगर उपर जाने की रिट्रेस करने की कोशिश करेगा फिर मैं फिर से बाई करूगा तो अभी भी एस को बाई जोन में तो ऐसे करके मेरा एक psychology में समझना होगा, जैसे यहां पर दखी यह आप लो ठाँ, तो यहां से रगर कोई है रिवार्स, हो राय तो मैं नहीं करेंगा, कि अधायसे है हो राया, कि मैं नहीं करेंगा, पीर उंपर जाकर, फिर अगर नीचे आम इसकोशिश कर रहा अगर मेरा पेंड्रेन्स मिल जाता है तो मैं सब्सक्राइब कर सकता है। अगर अगर स् Azim अगर एप डिवीच तू आकर सैन सुग Mast अगर एक सॉपर्लडोरी को कि अगर साइन व। निकोर बिवकर सेरका कैं। जैसे मैं इस हैं और एक गहाते हैं पहरी पर जब उच्छा ठाथा है यहां मेंों में एक सैन यहां पे लिएक ब्रिक किए हैं यहां पर कोई reverse आया ही नहीं है, फिर से उपर जाने ही पोशिश कर रहा है, यहां पर reverse आया है, तो मैं यहां पर sell कर सकता है, मगर ध्यान में रहे, मैं सिभ यहां पर एक psychology बतारा हूँ कि मुझे क्या कर रहा है, यहां से अगर रिवर्स हो रहा है कि मैं नहीं दूंगा, इसलिए नहीं हुआ, क्या हो सकता है, गिल भी सकता है, चांसे 50-50 है, चांसे 50-50 है, क्योंकि यह 52X हाई में चल दागा, 52X हाई में इसलिए नहीं है, इससे पहले भी एक हाई हुआ है, तो आप सेल कर सकते हैं, क्यों कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, आप देखरो, अभी मेरे सामने जो images से इसके हिसाब से यह पहला हाई था, जिसके कारण मैं इसमें जब रिवर्सल आया था, मैं सेल नहीं किया, फिर उठ ग मतलब पिछले हाई को इसने ब्रेक कर नहीं पाया, तब मैं रिवर्सल में सेल कर सकता हूँ, तो ऐसे करके मुझे साइकोलोजी बनाना है, यह मेरा जाज साइकोलोजी है, इसके बाद मैं अपना स्ट्राइडेजी शेयर करूँगा, थेर क्लास में, और लाइन चार्स में, तुदे स्ट्रेंड और 30 देस में कौन सी कौन सी पैटर्न फॉलू करने से, आपको पता चल सकता है कि इसी स्टॉक को जाके देखना होगा चार्च में, और किसी और स्टॉक को देखने की जरूरर तूनी है मुझे, आप कौन सी परसेंटेज, मतलब तू परसेंट के उपर या 1% के उपर स्टॉक देखनें, और एडवांस डिकलाइंग का रेशियो कितना कितना होना चाहिए, यह एपलाई करने के लिए सब कुछ मेरे पेट क्लास में शेयर किया जाएगा, आप ध्यान से देखिएगा, यह सिर्फ टोमो था, आपको समझाने के लिए कि मेरा जो न आपको यहां से मिल सकते हैं, आपको यूटूब में जाते हैं, आप इंटारे स्ट्रेजी अगर टाइप करते हो तो मेरे क्लास आपको सामय आ जाएगा, अगर आप मेरे वेस्टेट से मेरा डेटेडिंग चैंपियन का www.intradestrategies.com में जाएगा, और मेरा कोर्स अगर देख जाते हो तो आप www.intradestrategies.com में जाके मेरा नंबर देख के आप मुझे फोन कर सकते हो, और मेरा जो चैनल है उसमें जाके सस्क्राइग कीजिए, उसमें जाके आप सस्क्राइग कीजिए, और मेरा जो प्री वीडियो आपके सामय दिखा है उस सब को पॉलो कीजिए, तो य यहाँ आप देख सकते हैं मेरा जो चैनल है, यहाँ पर बहुत सारे वीडियो से इसको भी फॉलो कीजिए, यहाँ पर मार्के टारेक्शन पर बहुत कुछ स्प्रेंग किया गया है इसको ज़रूर फॉलो कीजिए, यह जो मेरा क्लासे से इंटरे स्टैडिजिस करके लिखा हुआ है, यह जो पांच देमो, यह मेरा डेटेटिंग चैंपियन का देमो वीडियो है, जो 20% मेरा कोस का 20% देमो वीडियो यहाँ पर दिया गया है, इसको पॉलो कीजिए, अगर आपको लगा रहा है कि इजी है, आप इसको देख सकते हो, तुरन कॉल कीजिए, पॉल करके इसको खरेट देख सकते हो, और सही मैंनिये कि जरूर आपके लिए काम करेगा, कोई अलग चीज नहीं, यहाँ से भी आप प्रासस देख सकते हो, यहाँ पर प्राइजिंग है, यह मेरा फोन नंबर है, आप यहाँ पर कॉन्टक्ट कर सकते हो, ओके थैंक्स, थैंक्यू. विए भी आपके लिए नंबर आपके लिए मांन सकते हो, यहाँ पर आपके लिए देख सकते हो, यहाँ परकारे, यहाँ झालग पर यहाँ अवाँ.